अरे washing machine लेनी है तो LG की लो, वो सबसे सस्ती है। अरे नहीं नहीं, क्वालिटी चाहिए तो सैमसंग या Whirlpool की ही washing machine लेना। ऐसे ही पता नहीं कितने लोगों की बातें सुन सुनकर पता नहीं कितने ही लोग अपना सर पकड़ कर बैठते हैं कि कौन सी washing machine अच्छी है। इतने सारे ब्रांड्स में से हम ऐसे ही दो washing machines का कंपैरिजन करने वाले हैं और आपको ये बताएंगे उन दोनों में से best washing machine कौन सी है आपके लिए। तो जो दो washing machine का हम कंपैरिजन करने वाले हैं उनका नाम है Samsung Ecobubble seven K G top load washing machine versus Whirlpool Royal seven K G top load washing machine. और ये दोनों ब्रांड्स अपनी अपनी जगह काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करते हैं, लेकिन ये वीडियो एकदम ऑनेस्ट कंपैरिजन के साथ होने वाली है। सबसे पहले हम दोनों ही washing machine के फीचर्स एंड फंक्शंस को इंडिविजुअली देखेंगे एंड then हम उन दोनों के फंक्शंस एंड फीचर्स के बीच कंपैरिजन करेंगे एंड then आपको बताएंगे कि दोनों में से बेटर washing machine कौन सी है आपके लिए। चलिए बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट करे हम इन दोनों washing machines के बीच कंपैरिजन को स्टार्ट करते हैं एंड आपको बताते हैं कि विच वन इज़ बेटर. सबसे पहले बात करते हैं सैमसंग की seven K G five star Ecobubble technology with digital inverter motor and soft closing door fully automatic top load washing machine. यही नाम आपको इसका किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट पे देखने को मिलेगा। तो चलिए अब ब्रेक डाउन करते हैं इसके फीचर्स एंड फंक्शंस को। तो सबसे पहले स्मॉल बट यूजफुल फीचर्स देखते हैं। तो ये washing machine seven K G की कैपेसिटी के साथ आती है, जो कि काफ़ी होती है अगर आपके घर में तीन से चार लोग हैं। इसकी डिजिटल इन्वर्टर मोटर भी है, 700 आरपीएम के साथ चलती है, जो कि काफ़ी अच्छी है एक top load washing machine के लिए। इसमें आपको नाइन वॉश प्रोग्राम देखने को मिल जाएंगे with dual storm pulsator. And अगर आपको नहीं पता कि पल्सेटर का क्या काम होता है तो सिंपल है, वो बस नॉर्मल हैंड वॉशिंग के मूवमेंट्स को एक मशीन में करने में हेल्प करते हैं। इसमें आपको एक डिस्प्ले पैनल भी मिलता है जिसके थ्रू इसको कंट्रोल करना और भी आसान हो जाता है। एंड इसमें आपको कुछ फंक्शंस भी मिल जाते हैं जैसे कि auto restart, quick wash, child lock and delay end, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब इसके मेन फंक्शंस पे आते हैं जो कि है एको बबल टेक्नोलॉजी। तो इस टेक्नोलॉजी के थ्रू जो डिटर्जेंट होता है वो ज़्यादा बेटर डिसॉल्व होता है एंड ज़्यादा झाग क्रिएट करता है, जिसके थ्रू क्लोथ्स और भी बेटर और कम पानी में वॉश हो जाते हैं। अब बात करते हैं इसकी प्राइस की, जो कि करंटली 17,980 है एंड इस प्राइस में आपको दो साल की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी भी मिलती है एंड 20 साल की warranty on digital inverter motor भी मिलती है। इसके कॉन्स की बात तब करेंगे जब हम दोनों washing machines का कंपैरिजन कर रहे होंगे। चलिए अब देखते हैं हमारी सेकंड washing machine, जो कि है Whirlpool की 7.5 K G five star royal fully automatic top load washing machine. तो डायरेक्टली देखते हैं कि इसमें आपको क्या क्या फीचर्स एंड फंक्शंस देखने को मिल जाते हैं।
तो सबसे पहले इसमें आपको 7.5 kg की कैपेसिटी मिलती है। इसकी मोटर का आरपीएम 740 देखने को मिलेगा। इसमें आपको 12 वॉश प्रोग्राम्स देखने को मिलते हैं एंड इसमें आपको काफ़ी सारे फंक्शंस मिलते हैं, जैसे कि aqua store, aqua tub clean, express wash and इसके जो नॉइस लेवल है वो भी बाकियों के कंपैरिजन में काफ़ी कम देखने को मिलते हैं। एंड अब इसके मेन फंक्शंस की बात करें तो इसमें आपको ZPF यानी कि ज़ीरो प्रेशर फिल टेक्नोलॉजी मिलेगी, जिसके थ्रू आपके घर में अगर कम वाटर प्रेशर भी है तो भी ये washing machine काफ़ी अच्छे से वर्क करेगी। इसमें आपको ड्राई टैप सेंसिंग भी मिलती है, जो कि अगर वाटर सप्लाई अवेलेबल नहीं होता तो उसको सेंस करके उसका पता लगा लेती है, जो कि काफ़ी अच्छा फंक्शन है। एंड इसमें हार्ड वाटर वॉश यानी आपके घर में अगर हार्ड वाटर आता है तो भी दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं इसकी प्राइस की, जो कि करंटली है 15,990 एंड इसके साथ आपको दो साल की कॉम्प्रहेंसिव प्रोडक्ट वारंटी एंड पाँच साल की वारंटी ऑन मोटर भी मिलती है। चलिए अब दोनों की फीचर्स को कंपेयर करते हैं। मैं उन्हीं फीचर्स एंड फंक्शंस को पॉइंट आउट करूंगा जिनमें एक्चुअली डिफरेंस दिख रहा है। सबसे पहले ऑब्वियसली इसमें प्राइस का डिफरेंस दिख रहा है, जो कि ऑलमोस्ट 2000 का है। दोनों की ही मोटर को देखा जाए तो Whirlpool आपको ज़्यादा आरपीएम की मोटर दे रहा है, लेकिन सैमसंग आपको डिजिटल इन्वर्टर मोटर दे रहा है। I think यहाँ डिजिटल इन्वर्टर मोटर ज़्यादा बेटर रहेगी। थर्ड ऑब्वियसली डिफरेंस इनकी वारंटी में देखने को मिलेगा, जो कि Whirlpool आपको मोटर पे काफ़ी कम दे रहा है, बल्कि सैमसंग उससे तीन गुना ज़्यादा वारंटी अपने मोटर पे दे रहा है। फोर्थ ऑब्वियस डिफरेंस ये है कि Whirlpool आपको ऐसे फंक्शंस दे रहा है जो कि washing machine को ज़्यादा सेफ रखेगा, जैसे zero pressure fill, dry tap sensing and Samsung better washing function दे रहा है, जैसे कि Ecobubble टेक्नोलॉजी, जो कि आपके कपड़ों को ज़्यादा अच्छे से वॉश करेगा। यहाँ दोनों के फ्लॉज ऑब्वियस दिख रहे हैं, इसलिए मेरे अकॉर्डिंग ये दोनों washing machine आपको अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग चूज़ करने चाहिए। अगर आपके एरिया में हार्ड वाटर आता है या फिर आपके घर में वाटर प्रेशर कम है, then you should choose Whirlpool. But अगर आपके एरिया एंड घर में ये प्रॉब्लम्स नहीं है, देन आप सैमसंग चूज़ करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। दोनों ही washing machine काफ़ी अच्छी है, इनमें काफ़ी अच्छा वाटर कंजम्पशन भी मिलता है, बट आप अपने एरिया एंड सिचुएशन को देखकर अपनी चॉइस कंफर्म करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एंड इन दोनों में से किसी भी washing machine को अगर आप परचेज़ करना चाहते हो, वो भी बेस्ट प्राइस के अंदर, देन हमने आपके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दोनों ही washing machine की बेस्ट डील्स के लिंक प्रोवाइड कर रखे हैं, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। आई होप आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी एंड ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल प्रोडक्ट Fire को सब्सक्राइब कर एंड वीडियो को लाइक करे बिना मत जाइएगा। आपसे मिलता।